प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम ग्यारहवीं कक्षा में जीव विज्ञान विषय के दूसरे अध्याय जीव जगत का वर्गीकरण में सीखेंगे। जीव जगत के वर्गीकरण के विभिन्न आयाम, आर एच विटेकर द्वारा पाँच जगत वर्गीकरण की पद्धति, मोनेरा तथा प्रोटिस्टा जगत का विस्तार में वर्णन, छात्रों में कला कौशल, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और अवलोकन कौशल का विकास करने की प्रवृत्ति, दैनिक जीवन में जीव विज्ञान को सहसंबंधित करना भी हम सीखेंगे। मानव सभ्यता के प्रारंभ से ही सजीव प्राणियों के वर्गीकरण के प्रयास वैज्ञानिक मानदंडों की जगह सहज बुद्धि पर आधारित हमारे भोजन, वस्त्र एवं आवास जैसी सामान्य उपयोगिता के वस्तुओं के उपयोग की आवश्यकताओं पर आधारित थे। इन प्रयासों में जीवों के वर्गीकरण के वैज्ञानिक मानदंडों का उपयोग सबसे पहले बताइए किसने किया था? हमने पिछली कक्षा में चर्चा की थी, याद है आपको? सबसे पहले अरस्तु ने ही वैज्ञानिक मानदंडों के साथ वर्गीकरण की शुरुआत की थी। समय के साथ साथ सजीवों के वर्गीकरण की पद्धति में अनेक परिवर्तन आए हैं। क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों हो रहा है? मैंने जब पढ़ाई की थी तब वर्गीकरण का सिस्टम कुछ और था, बीच में कुछ और है, आज बिल्कुल बदल गया है और आने वाले समय में क्या होगा नहीं मालूम है। तो ऐसा क्यों हो रहा है आपको मालूम है? चलिए चर्चा करते हैं। लीनियस के काल में सभी पादपों और प्राणियों के वर्गीकरण के लिए एक द्विजगत पद्धति विकसित की गई थी, जिसमें उन्हें क्रमशः प्लांटी अर्थात पादप एवं एनिमेलिया अर्थात प्राणी जगत में वर्गीकृत किया गया था। किंतु बहुत से जीवधारियों को इनमें से किसी भी वर्ग में रखना संभव नहीं था। इसके अतिरिक्त वर्गीकरण के लिए आकारिकी के साथ साथ कोशिका संरचना, कोशिका भित्ति के लक्षण, पोषण की विधि, आवास, प्रजनन की विधियाँ एवं विकासीय संबंधों को भी समाहित करने की आवश्यकता महसूस की जाने लगी। अतः समय के साथ साथ सजीवों के वर्गीकरण की पद्धति में अनेक परिवर्तन आए हैं। इस बात को आप समझ गए होंगे। यदि प्रश्न आता है तो आप इस प्रकार से उत्तर दे सकते हैं।
बच्चों, सन उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में आर एच विटेकर द्वारा एक पाँच जगत वर्गीकरण की पद्धति प्रस्तावित की गई थी। इन पाँच जगतों के नाम हैं मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी एवं एनिमेलिया। कोशिका संरचना, शारीरिक संरचना, पोषण की प्रक्रिया, प्रजनन एवं जाति वृत्तीय संबंध उनके वर्गीकरण की पद्धति के प्रमुख मानदंड थे। तो ये महत्वपूर्ण है, यहाँ पर रेखांकित करना चाहूँगा कि विटेकर की पद्धति के क्या-क्या मानदंड थे, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब हम विटेकर पद्धति के अंतर्गत विभिन्न जगत के लक्षणों का विस्तार से अध्ययन करते हैं। बच्चों, पहला मोनेरा जगत है। सभी बैक्टीरिया इसके अंतर्गत आते हैं। ये सूक्ष्म जीवियों में सर्वाधिक संख्या में पाए जाते हैं और बैक्टीरिया लगभग सभी स्थानों पर पाए जाते हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि गर्म जल के झरनों, मरुस्थल, बर्फ एवं गहरे समुद्र जैसे विषम एवं प्रतिकूल वास स्थानों में जहां दूसरे जीव मुश्किल से ही जीवित रह सकते हैं, वहां पर भी बैक्टीरिया पाए जाते हैं। कई बैक्टीरिया तो अन्य जीवों पर या उनके भीतर परजीवी के रूप में रहते हैं। आप चित्र में देखिए, बैक्टीरिया का उनके आकार के आधार पर चार समूहों, जिसमें गोलाकार कोकस, बहुवचन में कोकाई कहते हैं, दूसरा छड़ाकार, अंग्रेजी में बेसिलस, इसका बहुवचन बेसिलाई, तीसरा कोमा आकार के, जिसको अंग्रेजी में विब्रियम कहते हैं और बहुवचन विब्रिया है। इसी प्रकार से चौथा है सर्पिलाकार, जिसको अंग्रेजी में स्पाइरलम बोलते हैं और बहुवचन इसका स्पाइरिला है। इस प्रकार से बैक्टीरिया को चार समूहों में बांटा गया गया है। आद्य बैक्टीरिया, जिनको आर्ची बैक्टीरिया कहते हैं अंग्रेजी में, अत्यंत कठिन वास स्थानों जैसे अत्यंत लवणीय क्षेत्र, खारे क्षेत्र, हैलोफी, गर्म झरने जिसको थर्मो एसिडोफिलस बोलते हैं, एवं कच्छ क्षेत्र जैसे जिनको मेथनोजन बोलते हैं, वहाँ पाए जाते हैं। आद्य बैक्टीरिया तथा अन्य बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति की संरचना एक दूसरे से बहुत ही भिन्न होती है और यही लक्षण है जो उन्हें प्रतिकूल अवस्थाओं में जीवित रखने के लिए उत्तरदायी है। मेथेनोजन अनेक रूमिनेंट पशुओं जैसे गाय, भैंस के आंत्र में पाए जाते हैं और इनके गोबर से मीथेन, जिसको बायोगैस भी कहते हैं, का उत्पादन होता है या जैव गैस कहते हैं।
You bacteria अथवा वास्तविक बैक्टीरिया की पहचान एक कठोर कोशिका भित्ति एवं एक कशाब चल बैक्टीरिया से कहते हैं द्वारा की जाती है। एक और प्रकार है साइनोबैक्टीरिया, जिन्हें हम नील हरित शैवाल भी कह सकते हैं या कहते हैं। इनमें हरित पादपों की तरह क्लोरोफिल ए पाया जाता है, जैसे हरे पौधों में होता है ऐसे इनमें भी पाया जाता है। और ये प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी होते हैं, अर्थात प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। साइनोबैक्टीरिया अलवण जलीय समुद्री अथवा स्थलीय शैवाल हैं। इनकी कॉलोनी प्रायः जेलीनुमा आवरण से ढकी रहती है, जो प्रदूषित जल में बहुत फलते फूलते हैं। इसका मतलब यह है कि जहाँ पर ये मिलते हैं वो जल प्रदूषित है। ये आपके लिए एक जानने वाली बात है। कुछ बैक्टीरिया जैसे नॉस्टॉक और एनाबीना पर्यावरण के नाइट्रोजन को टेट्रोसिस्ट नामक विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा स्थिर कर सकते हैं। ये हमारे लिए फ़ायदेमंद है। रसायन संश्लेषी बैक्टीरिया नाइट्रेट, नाइट्राइट एवं अमोनिया जैसे विभिन्न अकार्बनिक पदार्थों को ऑक्सीकृत कर उनसे मुक्त ऊर्जा का उपयोग एटीपी उत्पादन के लिए करते हैं। ये नाइट्रोजन, फास्फोरस, आयरन एवं सल्फर जैसे पोषकों के पुनर्चक्रण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बच्चों, परपोषी बैक्टीरिया दूध से दही बनाने में और प्रतिजैविकों के उत्पादन में, जिसको आप एंटीबायोटिक भी कहते हैं, लेग्यूम पादप की जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायता करते हैं। तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद भी हैं, लेकिन कुछ बैक्टीरिया हमको नुकसान भी करते हैं। कुछ बैक्टीरिया रोग पैदा करते हैं, रोगजनक होते हैं और इनके कारण हैजा, टाइफाइड, टेटनस, साइट्स, कैंकर जैसी बीमारियाँ हो जाती हैं। बैक्टीरिया प्रमुख रूप से कोशिका विभाजन द्वारा प्रजनन करते हैं। कभी-कभी विपरीत परिस्थितियों में ये बीजाणु बनाते हैं। ये लैंगिक प्रजनन भी करते हैं, जिनमें एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए का पुरातन स्थानांतरण होता है। आपने माइकोप्लाज्मा का नाम सुना है? माइकोप्लाज्मा में कोशिका भित्ति बिल्कुल नहीं पाई जाती है। ये सबसे छोटी जीवित कोशिकाएं हैं जो ऑक्सीजन के बिना भी जीवित रह सकती हैं। बड़ा महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से ये। माइकोप्लाज्मा प्राणियों और पादपों के लिए रोगजनक होती है, इनसे रोग पैदा होते हैं।
प्यारे बच्चों, अब हम विटाकर के दूसरे जगत, प्रोटिस्टा जगत की बात करते हैं। प्रोटिस्टा जगत में सभी एक कोशिक यूकैरियोटिक को रखा गया है, परंतु इस जगत की सीमाएँ ठीक तरह से निर्धारित नहीं हो पाई हैं। और एक जैव वैज्ञानिक के लिए जो प्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्टा है, वही दूसरे के लिए एक पादप हो सकता है। तो कुछ स्पष्ट नहीं कहा गया है। प्रोटिस्टा के अंतर्गत क्राइसोफाइट, डाइनोफ्लैजिलेट, यूग्लिनॉइड, अवपंक कवक, जिसको स्लाइम मोल्ड बोलते हैं, एवं प्रोटोजोआ को रखा गया है। प्राथमिक रूप से प्रोटिस्टा के सदस्य जलीय और यूकैरियोटिक होते हैं। ये अलैंगिक तथा कोशिका संलयन एवं युग्मनज, जिसको हम अंग्रेजी में जायगोट भी कहते हैं, बनने की विधि द्वारा लैंगिक प्रजनन करते हैं। बच्चों, क्राइसोफाइट के अंतर्गत डायटम तथा सुनहरे शैवाल, जिनको डेस्मेट कहते हैं, ये आते हैं। ये स्वच्छ जल एवं खारे जल, लवणीय जल, जिसको समुद्र जल कहते हैं, पर्यावरण दोनों में पाए जाते हैं। ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं तथा जलधारा के साथ निश्चित रूप से बहते रहते हैं। डायटम में कोशिका भित्ति बिल्कुल साबुदानी की तरह होती है, जैसे साबुनदानी होती है, साबुनदानी की तरह होती है और इसी के अनुरूप दो अतिच्छादित कवच बनाती है। इन भित्तियों में सिलिका होता है, सिलिका कण के रूप में पाई जाती हैं। ये मृत डायटम के अवशेष जब इकट्ठा हो जाते हैं तो ये डाईएटमी मृदा बनाते हैं और इस मृदा का उपयोग पॉलिश करने, तेलों तथा सिरप के निस्यंदन में होता है, फिल्ट्रेशन में होता है। ये समुद्र के मुख्य उत्पादक हैं। इसको समझ लीजिए, समुद्र के मुख्य उत्पादक का मतलब क्या है, अर्थात प्रकाश संश्लेषण द्वारा ये सबसे ज़्यादा उत्पादन करते हैं। डाइनोफ्लैजिलेट मुख्यतः समुद्री एवं प्रकाश संश्लेषी होते हैं। इनकी कोशिका भित्ति के बाहर सतह पर सेलुलोज की कड़ी पट्टिकाएँ होती हैं। अधिकतर डाइनोफ्लैजिलेट में दो कशाभ होते हैं, जिनमें एक लंबवत तथा दूसरा अनुप्रस्थ काट रूप से भित्ति पट्टिकाओं के बीच की खांच में उपस्थित होता है। प्रायः लाल डाइनोफ्लैजिलेट की संख्या में विस्फोट होता है, जिससे समुद्र का जल लाल दिखने लगता है और बड़े-बड़े टाइड, जिसको लाल तरंगे कहते हैं, दिखने लगती हैं।
इतनी बड़ी संख्या के जीव से निकले जीव विष के कारण अनेकों समुद्री या जलीय जीव मर जाते हैं, जैसे मछली है या अन्य समुद्री जीव, ये मर जाते हैं। और इसका एक उदाहरण है गोनिया लेक्स। प्रश्न पूछा जाता है कि समुद्र का रंग लाल क्यों होता है या लाल ज्वार से आप क्या समझते हैं, तो वहाँ पर आपको ये जो आपको बिंदु बताया गया है ये आपको वहाँ पर उत्तर देने में सहायक होगा। अब हम बात करते हैं यूग्लिनॉइड की। अधिकांश यूग्लिनॉइड स्वच्छ स्थिर जल में पाए जाते हैं। इनमें कोशिका भित्ति की जगह एक प्रोटीन युक्त पदार्थ की परत पैडिकल होती है, जिसमें दो कशाब होते हैं, जिसमें एक छोटा तथा दूसरा लंबा होता है। यद्यपि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं, लेकिन जब सूर्य का प्रकाश नहीं होता है तब ये क्या करते हैं, ये परपोषी की तरह व्यवहार करते हैं। और आश्चर्यजनक रूप से यूग्लिनॉइड में पाए जाने वाले वर्णक जो उच्च पादकों में उपस्थित वर्णकों के समान होते हैं, यथा जैसे हरे पौधों में हरे पादपों में वर्णक पाए जाते हैं, उसी प्रकार से इनमें भी पाए जाते हैं। इसका एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है, बहुत ही अच्छा उदाहरण है युगलिना। अब बात करेंगे अवपंक कवक की, स्लाइम मोल्ड्स की। ये मृतपोषी प्रोटिस्टा हैं। ये सड़ती हुई टहनियों तथा पत्तों के साथ गति करते हुए जैविक पदार्थों का भक्षण करते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में ये समूह प्लाज्मोडियम जिसको हम कहते हैं बनाते हैं। ये प्रश्न आता है कि प्लाज्मोडियम क्या है, जो कई फीट तक लंबाई का हो सकता है। प्रतिकूल परिस्थितियों में ये बिखर कर सिरों पर बीजाणुयुक्त फलनकाय बनाते हैं। इन बीजाणुओं का प्रक्षेपण वायु के साथ होता है। प्यारे बच्चों, प्रोटोजोआ की बात करेंगे। सभी प्रोटोजोआ परपोषी होते हैं, जो परभक्षी अथवा परजीवी के रूप में रहते हैं। प्रोटोजोआ को चार प्रमुख समूहों में बांटा जा सकता है। अमीबीय प्रोटोजोआ, ये जीवधारी स्वच्छ जल, समुद्री जल तथा नम मृदा में पाए जाते हैं। ये अपने कूटपादों की सहायता से अपने शिकार को पकड़ते हैं, जैसे एंटी अमीबी परजीवी है। ये एंटी अमीबी परजीवी भी हमारे शरीर में रह करके हमें डायरिया की शिकायत करता है, डायरिया की बीमारी कर देता है। दूसरा है कशाभी प्रोटोजोआ।
कशाभी प्रोटोजोआ समूह के सदस्य स्वच्छंद अथवा परजीवी होते हैं। आपको परजीवी तो पता होगा ना क्या होते हैं परजीवी। ये ऐसे जीव होते हैं जो दूसरे जीवों को हानि पहुंचा करके उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। ये शरीर के अंदर भी होते हैं, शरीर के बाहर भी होते हैं। इनके शरीर पर कशाभ पाया जाता है। कशाभ छोटी-छोटी रचनाएं होती हैं जो उनको गति प्रदान करती हैं। परजीवी कशाभी प्रोटोजोआ बीमारी के कारण हैं, जिनसे निद्रालु व्याधि नामक बीमारी होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि निद्रालु व्याधि बीमारी क्या होती है। इसे अंग्रेजी में स्लीपिंग सिकनेस कहते हैं, अर्थात व्यक्ति निद्रा की अवस्था में रहता है, हमेशा उसको नींद जैसी आती है, सोता सा रहता है। और ये बीमारी होती है ट्राइपनोसोमा नाम के प्रोटोजोआ से। ये प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। जो लोग मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं या जो अन्य एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए एक अच्छा प्रश्न है। एक अन्य प्रोटोजोआ है यक्षमाथी प्रोटोजोमा। ये जलीय तथा अत्यंत सक्रिय गति करने वाले जीवधारी हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि इनके शरीर पर हजारों की संख्या में पक्षांब पाए जाते हैं। आपने एक चप्पल की जैसी रचना होती है अक्सर देखी होगी, और ये और कुछ नहीं बल्कि पैरामीशियम का उदाहरण है। पैरामीशियम का चित्र देखिएगा आप, बिल्कुल जैसे हमारी चप्पल होती है इसी प्रकार की इसकी आकृति होती है। आपकी पुस्तक में दिया गया है, सभी के चित्र दिए गए हैं। आप जितना भी यहाँ पर विवरण है इनको उन चित्रों के साथ आप अध्ययन करेंगे तो आपको सारी बातें बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी। एक और किस्म का प्रोटोजोआ है जिसको स्पोरोजोआ कहते हैं। स्पोरोजोआ के जीवन चक्र में संक्रमण करने योग्य बीजाणु जैसी अवस्था पाई जाती है। और आपको बता दें कि इसमें सबसे कुख्यात जो है, जिसको बहुत ही अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता है, प्लाज्मोडियम नाम का स्पोरोजोआ है। ये वही प्लाज्मोडियम है जो मलेरिया करता है। आप सोचते हैं कि मच्छर से मलेरिया होता है, मच्छर एक वाहक है, एक वेक्टर है, लेकिन मलेरिया जो है वो जिस जीव के कारण होता है वो प्लाज्मोडियम नाम का जीव है जो स्पोरोजोआ वर्ग में आता है। तो प्लाज्मोडियम से मलेरिया होता है। और ये प्लाज्मोडियम का जो जीवन चक्र है इसके लिए दो जीव चाहिए, जिसमें एक जीव मच्छर है और दूसरा जीव मनुष्य है। तो दो जीवों के बीच में चक्रण करता हुआ ये अपना पूरा जीवन चक्र पूरा करता है, जिसमें मनुष्य के खून से ये अपनी आवश्यक पोषक तत्वों को लेता है।
बच्चों, आज हमने जो सीखा है दूसरे अध्याय जीवों के वर्गीकरण में, उसको एक बार पुनः देखते हैं। जीव जगत के वर्गीकरण के विभिन्न आयाम हमने देखा। हमने देखा कि मानव की सभ्यता से और आज तक जो जीवों का वर्गीकरण है, ये बदलता आया है। अच्छा, जीवों का वर्गीकरण बदलता क्यों आया? मानव सभ्यता के प्रारंभ से ही आप देख रहे हैं, हम बार-बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं, बार-बार इसकी चर्चा कर रहे हैं कि जो वर्गीकरण है वो मनुष्य ने उन जीवों के उपयोग के आधार पर किया, चाहे वो भोजन के लिए हो, आश्रय के लिए हो, वस्त्र के लिए हो, किसी भी चीज़ के लिए, जिस जिस जीव से जो जो उनको उपयोग हो सकता था उनमें उन्होंने गहरी दिलचस्पी रखी और वर्गीकरण करते गए। आज भी हमारी जो उपयोग हैं उनके विभिन्न आयाम बढ़ते जा रहे हैं, तो हमारी खोज भी बढ़ती जा रही है और अभी भी हम जो इसमें जीव वैज्ञानिक हैं वो नाना प्रकार के क्षेत्रों का अध्ययन कर रहे हैं और उनको नए प्रकार के जीव उसमें मिल भी रहे हैं। तो वर्गीकरण जो है वो एक स्थायी प्रक्रिया नहीं है, ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया में बदलाव अपरिहार्य हैं, अनिवार्य हैं, ज़रूरी हैं। इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि भाई वर्गीकरण हमने तो ये पढ़ा था और आप ऐसा पढ़ा रहे हैं, क्योंकि जब मैं पढ़ता था, जब मैं आपकी तरह छात्र था, तो वर्गीकरण का बहुत ही सिंपल, वहाँ पर एक सिंपल सिस्टम था। लेकिन जैसे जैसे बढ़ते गए, अब करीब 35-40 साल बाद, तो जो वर्गीकरण है उसका आयाम भी बदलते जा रहे हैं, वर्गीकरण के पद्धतियाँ बदलती जा रही हैं। आपने देखा कि आर एच विटेकर ने पांच जगत के वर्गीकरण की पद्धति प्रस्तुत की है। आपको बता दें, छह जगत वर्गीकरण की प्रस्तुति भी हो चुकी है और सातवें की तैयारी चल रही है। कहने का तात्पर्य यह है कि वर्गीकरण को हम स्थिर रूप से नहीं पढ़ सकते हैं, इसमें सतत परिवर्तन आते ही रहेंगे। और वो परिवर्तन क्यों आ रहे हैं? क्योंकि जब हम नए-नए क्षेत्रों की खोज कर रहे हैं तो वहाँ नए-नए प्रकार के जीव या प्राणी हमको मिलते हैं। अब उनके लक्षणों के आधार पर उनको हम कहाँ समाहित करें, कहाँ समायोजित करें, इस बात की चर्चा जैव वैज्ञानिक पूरे विश्व स्तर पर करते हैं और उसी के आधार पर फिर वो नए वर्ग वर्गीकरण की शुरुआत करते हैं। और ये एक तर्कसंगत बात भी है, यही एक वैज्ञानिक तरीका है। तो जो विटाकर ने पांच जगत बनाए वर्गीकरण के, उसमें हमने मोनेरा और प्रोटिस्टा का अध्ययन किया है। इसमें फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया, इसका अध्ययन हम अगली कक्षाओं में करेंगे।
तो आज हमने जो भी किया उसको एक बार फिर से मैं चाहूँगा कि हर बच्चा स्वाध्याय करे, पुस्तक में विभिन्न प्रकार के चित्रों से उनके हर प्रकार के लक्षण को समझने का प्रयास करेगा और मुझे आशा है कि आप इसको बहुत अच्छी प्रकार से समझ पाएंगे। इसके लिए आप और जो स्रोत हैं जहाँ पर आपको चित्र मिल सकते हैं या कोई आ, फिल्म मिल सकती है, कोई डॉक्यूमेंट्री मिल सकती है, आप उनका उनकी सहायता लीजिए। और आज जो हमने वर्गीकरण के विभिन्न अधिगम बिंदु सीखे हैं उनको बहुत अच्छे प्रकार से समझने का प्रयास कीजिए। अब जो भी हमने पढ़ाई की है उसका आकलन तो होना चाहिए। तो एक छोटा सा आपको गृह कार्य दे रहे हैं, अभ्यास दे रहे हैं, आप उनको करिएगा तो इससे आपके जो अधिगम बिंदु हैं और सुस्पष्ट हो जाएंगे। तो पहला प्रश्न है, डायटम में सेल की दीवारों की प्रकृति क्या है? डायटम वही डायटम है जिसके बारे में बताया था, साबुनदानी की तरह होता है। दूसरा प्रश्न है, लाल ज्वार क्या है तथा यह क्यों होता है? इसके बारे में भी हमने चर्चा की थी कि लाल ज्वार पर प्रश्न आते हैं। तीसरा प्रश्न है, प्रोटोजोआ के चार प्रमुख समूहों का संक्षेप में वर्णन करें। ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये मैंने एक बड़ा प्रश्न दे दिया, इसी को छोटे-छोटे प्रश्न में भी पूछ सकते हैं कि मलेरिया का कारक जीव बताइए, या स्लीपिंग सिकनेस जिसको निद्रालु व्याधि कहते हैं इसका कारक जीव बताइए। तो इस प्रकार से अनेकों प्रश्न बनते हैं, आप स्वयं प्रश्न का निर्माण करेंगे और उनके उत्तर लिखने का भी प्रयास करेंगे। एक और प्रश्न है कि यूग्लिनॉइड्स की विशिष्ट विशेषताएं क्या हैं? ये ये वही यूग्लिनॉइड्स हैं जिनके बारे में मैंने बताया था कि वो उनमें पौधों की तरह, पादपों की तरह हरित लवक भी होता है, हरित वर्णक होता है, जिसके कारण वो प्रकाश संश्लेषण करते हैं। लेकिन जब सूर्य का प्रकाश नहीं होता है तो ये परजीवी की तरह व्यवहार करते हैं। तो ये एक विशिष्ट विशेषताएं हैं, इनको आप विस्तार से लिखेंगे। एक और प्रश्न है कि अवपंक कवक, जिसको हम स्लाइम मोल्ड कहते हैं, के सम्मुख यदि प्रतिकूल परिस्थितियां हो जाएं तब क्या होगा? तो ये एक प्रश्न है, एक चैलेंजिंग प्रश्न है, इसको आप देखिए। और जो भी हमने आज चर्चा की है, इसके साथ साथ जो आपकी पाठ्य पुस्तक है, पाठ्य पुस्तक के साथ साथ जो भी आपको सहायक सामग्री मिलती है और इस जो हमने आज कक्षा की में चर्चा की है, इनसे इन प्रश्नों के उत्तर आपको निश्चित रूप से मिलेंगे। मुझे पूरा विश्वास है और मैं इस बात के लिए भी आशा करता हूँ कि आप जीव विज्ञान का जो विषय आपने चुनाव किया है, इसमें बहुत अच्छी प्रकार से अध्ययन करते हुए जो भी आपके उद्देश्य हैं जीवन के, उनको प्राप्त करने में सक्षम होंगे। इसके लिए हमारी हृदय से आपको शुभकामनाएं हैं। आप बहुत ऊंचे पद पर पहुँचें, जो आपकी इच्छाएं हैं वो आपको प्राप्त हों, लेकिन बात क्या है? स्वाध्याय इसका मूल्य मंत्र है। जब तक आप स्वयं नहीं पढ़ेंगे, तब तक ये बातें सिद्ध होने वाले नहीं हैं। तो इसी, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम फिर मिलेंगे। इस अध्याय के अन्य भागों का फिर से चर्चा करेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए धन्यवाद।